गुरु पूर्णिमा के महत्व के बारे में तो आप हर रोज सुनते हैं गुरु का नाम और एक प्राणी के जीवन में भगवान विष्णु से भी पहले आते हैं। अनेक संतों ने गुरु की महिमा का बखान किया है। गुरु परंपरा बनी रहे इसी कारण अपने जमाने के प्रसिद्ध संत और भजनों दोहों के जनक कबीरदास कहते हैं। कबीर जी के दोहे में गुरु की महिमा। अपने दोहे में संत कबीरदास जी ने गुरुजनों के महत्व को श्रेष्ठ दर्जा दिया है। वे लिखते हैं, गुरु गोविंद दो खड़े, काके लागू पाए, बलिहारी गुरु अपने, गोविंद दियो बताए। यानी गुरु और गोविंद भगवान एक साथ खड़े हों तो किसे प्रणाम करना चाहिए, गुरु को या गोविंद को? फिर अगली पंक्ति में उसका जवाब देते हैं। वे लिखते हैं कि ऐसी स्थिति हो तो गुरु के चरणों में प्रणाम करना चाहिए, क्योंकि उनके ज्ञान से ही आपको गोविंद के दर्शन का सौभाग्य प्राप्त हो रहा है। कबीरदास ने गुरु की महिमा को एक दोहे के माध्यम से समझाया है। वे लिखते हैं, गुरु बिन ज्ञान न उपजै, गुरु बिन मिले न मोक्ष, गुरु बिन लखे न सत्य को, गुरु बिन मिटे न दोष। इस दोहे में कबीरदास ने आम लोगों से कहा है कि गुरु के बिना ज्ञान का मिलना असंभव है। जब तक गुरु की कृपा प्राप्त नहीं होती, तब तक कोई भी मनुष्य अज्ञान रूपी अंधकार में भटकता हुआ माया मोह के बंधनों में बंधा रहता है। उसे मोक्ष मोक्ष नहीं मिलता। गुरु के बिना उसे सत्य और असत्य के भेद का पता नहीं चलता, उचित और अनुचित का ज्ञान नहीं होता। गुरु पूर्णिमा के अवसर पर मैं अपने गुरुओं को नमन करता हूँ और इस शुभ दिन पर उनका आशीर्वाद चाहता हूँ। उनकी शिक्षाएं और प्रेरणा हमें बेहतर इंसान बनने के लिए प्रेरित करती हैं और उज्जवल भविष्य का मार्ग प्रशस्त करती हैं। गुरु पूर्णिमा की कथा कुछ इस प्रकार है कि गुरु पूर्णिमा का पर्व मनाने के पीछे सबसे महत्वपूर्ण कारण है महर्षि वेदव्यास का जन्म। महर्षि वेदव्यास भगवान विष्णु के अंश के रूप में धरती पर जन्मे थे। उनके पिता का नाम ऋषि पराशर और माता सत्यवती थी। उन्हें बाल्यकाल से ही अध्यात्म में काफी रुचि थी। आपको भी ऐसे और ज्ञान की इच्छा है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि हम लगातार ऐसे ही वीडियो ला रहे हैं आपके लिए। हिंदू धर्म के प्रचार प्रसार में आप भी हकदार बन जाइए। अपनी इच्छा को पूरा करने के लिए वेदव्यास जी ने अपने माता पिता से प्रभु दर्शन की इच्छा प्रकट की और वन में जाकर तपस्या करनी शुरू कर दी, लेकिन उनकी माता ने इस इच्छा को मना कर दिया। महर्षि वेदव्यास ने अपनी माता से इसके लिए हठ किया और अपनी बात को स्वीकार करा लिया। आप भी एक लाइक कर दीजिए। लेकिन माता ने आज्ञा देते हुए कहा कि जब घर का ध्यान आए तो वापस हमारे पास लौट आना। इसके बाद वेदव्यास तपस्या हेतु वन चले गए और वहां जाकर उन्होंने कठोर तपस्या की। इस तपस्या के पुण्य के तौर पर उन्हें संस्कृत भाषा में प्रवीणता हासिल हुई।
जिसके बाद उन्होंने आज जो हम पढ़ पा रहे हैं उन चारों वेदों का विस्तार किया। महाभारत, अठारह महापुराणों और ब्रह्मास्त्र की रचना की। उन्हें वरदान प्राप्त हुआ। वेद व्यास जी आप पर कृपा करें, ऐसी हम कामना करते हैं। ऐसा कहा जाता है कि किसी न किसी रूप में हमारे बीच महर्षि वेदव्यास आज भी उपस्थित है। इसलिए हिंदू धर्म में वेदव्यास भगवान के रूप में पूजे जाते हैं। आज भी वेदों का ज्ञान लेने से पहले महर्षि वेदव्यास का नाम सबसे पहले लिया जाता है। अपने धर्म प्रेमी बंधुओं को कथा शेयर करें और।